Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज मैं आ गई हूँ फिर से एक pick a card reading लेकर आप सभी के लिए। और आज आ, मैंने सोचा कि एक रीडिंग करते हैं जिस पर आ, आप सभी की आँखें टिकी हुई है, है ना। गाइस दरअसल बात ये है कि देखिए, हम जब रिश्ते में होते हैं, है ना, तो रिश्ता कभी-कभी इतना बुरे लेवल पर पहुँच जाता है कि बहुत कोशिश करने के बाद भी हम उस रिश्ते को सुधार नहीं पाते हैं, है ना। जिनसे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हो, प्यार करते हो, वो किसी न किसी वजह से आपसे दूर हो जाते हो, हो जाते हैं। और सबसे बड़े दर्द की बात यही है गाइस, है ना, रिश्ते में मिसअंडरस्टैंडिंग का होना, है ना, और छोटी-छोटी बातों पर झगड़े होना। तो रीज़न बहुत सारे होते हैं अलग होने के, है ना। तो आज हम यहाँ पर देखना चाहते हैं गाइस कि आपके रिश्ते में क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में। जी हाँ, हमारा आज का टॉपिक यही है कि क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में। जी हाँ, किस वजह से वो आपको नहीं अपना रहे हैं, किस वजह से वो आपसे दूर हो रहे हैं। तो जो वजह है ना गाइस, वो वजह आज जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है, वो क्यों आपसे दूर भाग रहे हैं, क्यों आपसे कटे कटे रहते हैं, है ना। क्योंकि पहले तो प्यार था, फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि उन, उनकी जो गति है, उनकी जो स्पीड है वो रुक गई, आपके प्यार में ग्रोथ क्यों रुक गई, ओके, क्या चीज़ है वो, वो प्रॉब्लम क्या है, उस प्रॉब्लम को आज हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं। और साथ ही हम देखेंगे कि क्या अब वो आगे क्या करेंगे। ओके, पहले प्रॉब्लम देखेंगे और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन उनके पास क्या है और क्या होने वाला है, इसे भी आज हम देखने की कोशिश करेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है गाइस। ओके, आई होप आपको पसंद आए, आए, आएगी डेफिनेटली। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल्स रखे हैं। देखिए गाइस, यहाँ पर मैंने पहला पाइल रखा है रेड स्टोन, ये है पाइल नंबर वन जिन्हें रेड कलर पसंद है, और ये है pile number two yellow stone जिन्हें येलो कलर पसंद है। तो दिल पर हाथ रखिए, पॉजिटिव एनर्जी में रहिए और फटाफट एक पाइल चूज कर लीजिए। और हम देखते हैं कि आपके बंदे को या आपकी बंदी को क्या रोक रहा है आपको अपनाने में। Okay so guys, I hope आपने पाइल सेलेक्ट कर ली है। मैं शुरू करना चाहूँगी रेड स्टोन से, येलो को अभी हम हटा देते हैं यहाँ से। ओके, तो ये है पाइल नंबर वन। रुकावटें क्या है गाइस, आपके रिश्ते में रुकावटें क्या है, प्रॉब्लम क्या है, आखिर वो क्यों नहीं अपना रहे हैं आपको, क्यों आपके लाइफ में नहीं आ रहे हैं। जिनके आ गए हैं उन्हें तो आप प्रॉब्लम नहीं है, वो खुश है, पर जिनके नहीं आए तो रुकावटें क्या है यहाँ पर, उसे आज हम देखते हैं। ओके गाइस, मजबूरी क्या है? कौन रोक रहा है उन्हें आप तक पहुंचने में, या वो खुद ही नहीं आना चाहते? क्या है वजह? कि उसे देखते हैं गाइस आज। गाइस मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग। चलिए निकालते हैं अब यहाँ से कुछ कार्ड्स। पहला कार्ड आया है page of pentacles, seven of cups, okay, oh my god, five of pentacles, oh my god. <laughs> बस रुकावट का नाम लिया था और यहाँ भर भर के रुकावटें दिख गई है मुझे। ओके, पाइल नंबर वन ये देख लीजिए, three of swords, two of pentacles, nine of cups. Okay, छह हो गए गाइस, दो और निकालती हूँ मैं। ओके, द चैरियट, और एक चाहिए मुझे नाइट ऑफ कप्स। ओके, <clears throat> तो ये रहे कार्ड्स जो मैंने निकाले हैं tarot से, और बॉटम में हमें मिला है क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी। और गाइस मैं यूनिवर्स की तरफ से भी यहाँ से इनके लिए, आपके पर्सन के लिए कार्ड, यहाँ से कार्ड्स, एडवाइस कार्ड्स निकालना चाहूँगी कि यूनिवर्स इन, क्या कहती है इस रिश्ते को लेकर। ओके, क्या चल रहा है इस इंसान के दिमाग में और क्या है आपका फ्यूचर। यूनिवर्स का गाइडेंस बहुत ज़रूरी होता है। कुछ रुकावटें तो है, अब यूनिवर्स क्या कहती है, क्या ये रुकावटें, इन रुकावटों को ठीक किया जा सकता है, बस यही देखना है, है ना गाइस। तो चलिए मैंने यहाँ से निकाल लिए हैं कुछ कार्ड्स। पहला आया है पॉलिटिक्स, ओके हो, कंपैरिजन, वाव, देखिए यहाँ पर यूनिवर्स को भी सब पता चल जाता है। जब मैं कार्ड्स निकालती हूँ ना तो यूनिवर्स भी बिल्कुल बता देती है कि प्रॉब्लम क्या है। वी आर द वर्ल्ड, देख लीजिए सॉल्यूशन भी मिल गया है, प्रॉब्लम भी इन्होंने हमें दे दिया है। तो ये तीन कार्ड्स मैंने निकाले हैं गाइस <coughs> यूनिवर्स की तरफ से।
पहले मैं इन कार्ड्स के बारे में आपको बताऊंगी, फिर इन, ये जो universe से जो हमने हमें मैसेज मिला है ये मैं आपको बताती हूँ। ओके, सो बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं गाइज। ओके, स्टे पॉजिटिव। मैं आपको अब यहाँ पर बताती हूँ कि क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में और क्या होगा फ्यूचर आप दोनों का, क्या होगा, क्या आप दोनों फिर से मिल पाओगे या नहीं। Stay positive guys. Pile number one, देखिए यहाँ पर आ, साइन और एलिमेंट में सबसे ज़्यादा वाटर साइन आया है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। उसके बाद में यहाँ पर अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि और एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली फायर साइन नहीं है, पर फायर साइन नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि रीडिंग आपके लिए नहीं है, रीडिंग आपके लिए भी है। ओके, क्योंकि आपने यहाँ पर पाइल सिलेक्शन किया है। तो चलिए अब बताते हैं आपको कि क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में। सबसे पहले यहाँ पर गाइस मैं आपको आपके पर्सन का एक नेचर बता दूं, जो भी एक मेन रुकावट हो सकती है। ओके, कि यहाँ पर किस चीज़ की वजह से वो आपको नहीं अपना रहे हैं, वो आपके पास नहीं आ रहे हैं। ओके, तो पहला रीज़न जहाँ पर हमें ये पेज ऑफ पेंटिकल्स का जो कार्ड आया है, पहला जब कार्ड मैंने निकाला था तो ये कार्ड दिखाता है गाइस, सबसे पहली बात ये है कि आपके पर्सन यहाँ पर इमैच्योर है। इमैच्योर हम उस इंसान को कहते हैं जिसमें बिल्कुल भी समझदारी नहीं होती है ना, जो इंसान खुद के डिसीजंस पर कायम नहीं रह सकता, जिन्हें खुद डिसीजन लेने में प्रॉब्लम होती है। पहली इनकी प्रॉब्लम ये है, बिल्कुल भी you know आगे बढ़कर कुछ करने की हिम्मत इनमें नहीं है, रिश्तों को समझने की दिमाग इस इंसान में नहीं है। तो बहुत ही इस इंसान में इमैच्योरिटी है, बचपना है, रिश्तों को कहीं ना कहीं ये समझ नहीं पाते। क्योंकि आप देखिए, आप रिश्ते को बहुत वैल्यू देते हो गाइस, है ना। आप हो सकता है कि आप भी यंग एनर्जी में हो, आप भी यंग इंसान हो, है ना, पर आप में मैच्योरिटी है, आप प्यार को समझते हो, प्यार के वैल्यू को आप जानते हो, आपको पता है कि प्यार आ, सच्चा प्यार किसे कहते हैं। पर यहाँ पर आपके पर्सन की प्रॉब्लम, ये सच्चे प्यार को आ, समझ नहीं पाते, समझ गए। यही है सबसे बड़ा प्रॉब्लम इनका, एक बहुत से प्रॉब्लम है, ये एक प्रॉब्लम है that they are immature. Okay, immature act है इस इंसान का। दूसरी प्रॉब्लम मैं यहाँ पर आपको बता दूं, आपके पर्सन जो भी है जिनसे आप डील कर रहे हो, इस इंसान के पास ऑप्शंस बहुत है गाइस। देखिए सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। जैसा कि मैंने बताया कि एक तो ये इंसान बिल्कुल भी समझदार नहीं है, ओके, और दूसरा ये है कि इन्हें लगता है कि दुनिया में आपके अलावा बहुत सारे ऑप्शंस इनके पास है और ये किसी भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। तो ये सबसे बेटर जो ऑप्शन होता है ना, उनकी तरफ ये जो है अपना दिमाग लगाने की कोशिश करते हैं, भटकते रहते हैं, भटक जाते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है गाइस कि ये ये इंसान you know ये भटकाव किस तरीके का है कि ये because of immaturity, इन्हें समझ में नहीं है, इनकी समझ बहुत छोटी है गाइस, ये उस लेवल से प्यार को नहीं समझ पाते। इन्हें लगता है कि ऑप्शंस इनके लाइफ में बहुत है, तो पहले जो जो ऑप्शंस अच्छे हैं, जो जो पर्सन, जो जो ऑप्शंस इन्हें फ़ायदा दे सकती है, उन ऑप्शंस को ये पहले चूज़ करते हैं। ओके, प्यार को ये क्या करते हैं, बहुत लास्ट में प्रायोरिटी देते हैं। प्यार का जो नंबर है वो बहुत लास्ट में देते हैं। पहले बहुत से अपनी इच्छाएं पूरी करना है, इसे चूज़ करना है, उसे चूज़ करना है, तो ऑप्शंस को हमेशा तलाश करते हैं। और हो सकता है कि इन्हीं एक ऑप्शंस में आपको भी इस इंसान ने अपना एक ऑप्शन बनाया था जब आप रिश्ते में थे, और जब इन्हें लगा कि नहीं इससे बेटर ऑप्शंस कहीं मिल सकता है, तो उस ऑप्शन को इन्होंने चूज कर लिया। तो ये सब कौन करता है? कोई एक बेवकूफ़ इंसान ही होता है जो ऐसी गलतियां करता है, जिन्हें सच्चे प्यार और दूसरे ऑप्शंस के बीच में चूज करना नहीं आता, you know. तो ऐसी प्रॉब्लम्स इस इंसान की मुझे नजर आई है। डेफिनेटली इस इंसान में, इस इंसान के लाइफ में ऑप्शंस डेफिनेटली होंगे भी, और इन्हें जो है ऑप्शंस बहुत ज़्यादा दिखाए जाते भी होंगे। ओके, दूसरे लोगों की तरफ से कि you know इससे अच्छा, इससे बेहतर तुम्हें कोई और मिल सकता है, you know, ऐसी ऐसी गलत गलत बातें इस इंसान के दिमाग में कहीं ना कहीं डाल दी जाती है। और ये इंसान वैसे भी इमैच्योर है, तो ये इन्हें क्या लगता है कि जो दूसरे लोग बोलते हैं वही सही होता है। तो बहुत दूसरे लोगों की बातों को सुनना भी इस इंसान का एक प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर ये नज़र आ रहा है गाइस कि आपकी पर्सन जो है बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस से यहाँ पर गुजर रहे हैं। ये एक रुकावट हो सकती है, समझ गए कि इनका कैरियर ठीक नहीं चल रहा। अगर ये बिजनेस करते हैं तो इनका बिजनेस अच्छा नहीं जा रहा। ओके, ये कुछ लोगों के लिए हो सकता है। हो सकता है कि ये चाहते हैं कि पहले कैरियर पर फोकस किया जाए, पहले अपने आप you know अपना स्टेटस अच्छा बना लिया जाए, उसके बाद में जो है प्यार के बारे में सोचेंगे। ओके, तो यहाँ पर मुझे कुछ लोगों की ये कंडीशन नजर आ रही है कि कैरियर रुकावट हो सकता है आप में से कुछ लोगों के लिए, सभी के लिए नहीं हो सकता है कि आपके पार्टनर अभी भी you know स्टूडेंट हो, पढ़ाई लिखाई ही करते हो, या फिर हो सकता है कि इनकी अच्छी जॉब नहीं, नहीं है, फैमिली पर डिपेंडेंट हो, तो you know पैसे रुपए की तंगी इस इंसान को लगी रहती है, ऐसा हो सकता है कुछ लोगों के लिए। तो अपने कैरियर पर फोकस करना चाहते हैं, अपनी माली हालत जो होता है वो सुधारना चाहते हैं, तो ये एक रुकावट मुझे कुछ लोगों के लिए नजर आ रही है। आपको जो है पॉइंट टू पॉइंट देखना है। मैंने पहले बताया कि ये इंसान इमेच्योर है, दूसरा ऑप्शन मैंने बताया कि इस इंसान के पास ऑप्शंस बहुत हैं और आपको ऑप्शंस की तरह इन्होंने ट्रीट किया। ओके, तीसरा मैंने यहाँ पर बताया है कि ये इंसान थोड़े फाइनेंशियली वीक है, अपने कैरियर पर ध्यान देना चाहते हैं, अपने आप को वेल इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, कैरियर पर फाइनेंशियली सिक्योर करना चाहते हैं। अब, अब यहाँ पर चौथी बात मैं आपको बताती हूँ, ये इंसान देखिए थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस में हो सकते हैं। ओके, कि आपके अलावा ये इंसान किसी तीसरे इंसान या तीसरे व्यक्ति के झांसे में आ गए हैं, चंगुल में आ गए हैं, किसी और की बातें इन्होंने सुनी है और इस इंसान ने क्या किया है, आपका दिल तोड़ा है। ये एक रुकावट हो सकती है कि थर्ड पार्टी की वजह से ये इंसान आपको अपना नहीं पा रहे हैं। चाहत होगी इस इंसान की आपको अपनाने की, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, क्योंकि एक्शन का भी मैंने कहा है कि फ्यूचर में वो क्या करना चाहते हैं मैं बताऊंगी, पर प्रेजेंट सिचुएशन में आपको बता दूं कि रुकावटें क्या क्या है। तो यहाँ पर मेजर रुकावट ये भी हो सकती है कि आपके इंसान को जिसे आपने बहुत ज़्यादा प्यार किया है, उस इंसान को कोई और चुरा कर ले गया, कोई और चुरा कर इस हिसाब से ले गया कि फैमिली ले गई। ओके, फैमिली भी थर्ड पार्टी आती है कि फैमिली की बातें इन्होंने सुन ली और आपको ठुकरा दिया, या फिर हो सकता है कि किसी और के अफेयर में पड़ गए, किसी और के प्यार में पड़, पड़ गए और आपको ठुकरा दिया, या फिर ऐसा होता है कि मजबूरी में चले गए, मजबूरी में किसी और के साथ इनको जाना पड़ा, यानी कि ज़बरदस्ती अगर शादी करा दी गई कहीं और या ज़बरदस्ती इंगेजमेंट करा दी कहीं और, तो ये भी एक रुकावट हो सकती है, यानी कि थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस भी हो सकता है। अब यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ पांचवा रुकावट जो अब मुझे यहाँ पर नजर आया है, और वो है टू ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि आप में से कुछ लोगों के पर्सन यहाँ पर बहुत ज़्यादा किसी ना किसी चीज़ को लेकर जगल करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं कि जगलिंग बहुत ज़्यादा है, ये आपको भी नहीं छोड़ना चाहते और ये जो जगल कर रहे हैं ये दो सिक्कों में से एक सिक्का आप हो और दूसरा सिक्का इनके हाथ में कोई और है। ओके, तो ये दोनों को नहीं छोड़ना चाहते हैं, तो परेशान है, बहुत ज़्यादा जगलिंग कर रहे हैं ना, अपने आप में ही उलझ गए हैं, जगल करते करते थक गए हैं, तो ये एक रुकावट हो सकती है। अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि ये दो में से एक तो आप हो, ये दूसरा कौन है गाइस। ओके, जो ये, ये जगल करने की कोशिश कर रहे हैं, बैलेंस करने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आए हैं। तो रुकावटें मैंने आपको यहाँ पर सभी बता दी गाइस कि यहाँ पर क्या-क्या रुकावट है। अब मैं आपको फ्यूचर के बारे में बताती हूँ कि फ्यूचर में ये इंसान क्या करने वाले हैं। देखिए आपको नजर आता होगा बॉटम में हमें इसके नीचे भी वाह beautiful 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 card six of wands. Okay, देखिए इसके नीचे भी हमें क्वीन ऑफ कप्स का एनर्जी मिला है। तो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर ये दिखाती है इस इंसान की ओवरऑल एनर्जी। भले ही ये इंसान ना समझ हो, भले ही इस इंसान के पास ऑप्शंस हो, भले ही ये इंसान अभी दरिद्र हो, पुअर हो, कंडीशन इनकी अच्छी नहीं हो, ओके, भले ही ये थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस में हो, भले ही ये किसी को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो, पर इनकी तमाम इन जो ओवरऑल एनर्जी यानी कि इनके दिल और दिमाग में एक चीज़ है, एक इंसान है जो रूल कर कर बैठा हुआ है, रूल यानी कि राज कर कर बैठा हुआ है, और वो इंसान हो आप। समझ गए गाइस, आप हो, क्योंकि इनके बॉटम में जो एनर्जी आई है वो है एनर्जी आपकी क्वीन ऑफ कप्स की, यानी कि ये इंसान अभी भी आपको प्यार करते हैं, कप्स की एनर्जी है। ओके, अभी भी आपको प्यार करते हैं, अभी भी आपको याद करते हैं, अभी भी you know आपके होने का ना होने का एहसास इस इंसान को बहुत तकलीफ देता है। ये भले ही जिस, जिस लेवल पर हो, जिस कंडीशन पर हो, जिस सिचुएशन पर हो, पर इनके दिल और दिमाग में सिर्फ और सिर्फ आप हो। आज भी आप हो, आज भी आप हो, आज भी आप हो और कल भी आप ही रहने वाले हो, क्योंकि यहाँ पर बॉटम में ये कार्ड आया है। समझ गए? तो ये सबसे ब्यूटीफुल एनर्जी इनकी निकली है कि ये इंसान अभी तक आपको भूले नहीं है, आप राज करते हो इनके दिल और दिमाग पर। देखिए इनका विश फुलफिलमेंट जो है ये है इनका अगला पड़ाव है ना, ये अब क्या करना चाहते हैं। ये इंसान तमाम इन सब एनर्जीज में है, आपको डिसाइड करना है कि आपके पर्सन ने आपको किस हिसाब से ट्रीट किया, इनमें से कौन सी बातें आपको मैच होती है, रेजोनेट होती है। कोई भी बात मैच होती है उसे आपको लेना है। मैंने पांच बताए हैं, पांच में से कोई भी एक होता है तो आपको इस एनर्जी, इस रीडिंग को रेजोनेट करना है। तो ये इंसान अपनी विश फुलफिलमेंट डेफिनेटली करेंगे कमिंग फ्यूचर में। ये है इनका फ्यूचर। ओके, इस इंसान की ख्वाहिशें है, क्योंकि इनकी एनर्जी देखिए बॉटम में क्वीन ऑफ कप्स और यहाँ पर विशेष में क्या आया है इनका नाइन ऑफ कप्स, यानी कि ये इंसान आपको प्यार करते हैं, अभी भी प्यार करते हैं और ये इंसान चाहते हैं कि आपके साथ ये अपनी तमाम ख्वाहिशें पूरी करे, तमाम इच्छा अपनी पूरी करे, अपने सपनों को साकार करे और बहुत खुशहाल जिंदगी ये आपके साथ बिताना चाहते हैं। ओके, तो ये है इनकी विश जो आपके साथ शुरू हो रही है और आपके साथ खत्म हो रही है। पर बीच में क्या हुआ है, बीच में ये इंसान थोड़े बिगड़ गए, बीच में इस, ये इंसान ट्रैक से थोड़ा आउट हो गए, इन्होंने अपनी ट्रैक चेंज कर दी और इन्होंने बहुत सारी गलत हरकतें यहाँ पर एक के बाद एक के बाद एक ये करते चले गए आपके लाइफ में, इस रिलेशनशिप में। अब एक्शन क्या होने वाला है गाइस, सबसे पहला तो मैंने आपको बता दिया कि इस, ये इंसान अपनी तमाम वो खाई ख्वाहिशें पूरी करेंगे जो आपके साथ इन्होंने देखी है। ओके, दूसरा देखिए एक्शन का ज़बरदस्त दो कार्ड आया है, यहाँ पर भी नाइट ऑफ कप्स, तो यहाँ पर ये इंसान आपकी तरफ प्यार लेकर आते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, प्यार का ऑफर लेकर आते हुए नजर आ रहे हैं। प्यार ही प्यार है इस इंसान के दिल में गाइस, प्यार ही प्यार है आपके लिए, प्यार के अलावा कुछ भी नहीं है। ओके, हाँ मैं मानती हूँ कि ये अभी तमाम you know रुकावटें बहुत सारी है आपके रिलेशनशिप में, पर ये इंसान वापस आएंगे गाइस, आपके लाइफ में वापस आएंगे और प्यार ही लेकर आएंगे। और सबसे ज़बरदस्त कार्ड यहाँ पर चैरिट का एक्शन हमें मिला है, और जब जब चैरिट का एक्शन मिलता है तो हम में से बहुत लोगों के यहाँ पर क्या होता है, भाग्य खुलते हैं, आपके पर्सन वापस आते हैं, क्योंकि ये कार्ड आता है मेजर अरकाना से, और जब मेजर अरकाना से कोई कार्ड आता है तो आप जानते हो कि एक्शन आप में से कई लोगों को यहाँ पर मिलता है। तो ये इंसान जो है पावर में आने वाले हैं। ओके, और एक, एक इस इंसान की एक हैबिट मैं आपको और बता दूं, अगर ये आप, आपके साथ जब ये रिलेशनशिप में थे या अभी भी अगर आप के साथ है ये, तो ये इंसान बहुत कंट्रोलिंग नेचर के मुझे लगते हैं कि इन्होंने है ना हमेशा आपको अपनी, अपनी मुट्ठी में करने की कोशिश की, आपको कंट्रोल करने की कोशिश की। आप वही करते होंगे जो ये आपको करने के लिए कहते हैं ना, कि एकदम आपको तो अपने बस में करके रखा है। ये इंसान बहुत पावरफुल है और आपकी एनर्जी ऐसी है कि आपकी इस इंसान के सामने एक भी नहीं चलती, आप हार जाते हो इस इंसान के सामने, है ना। और आपको अच्छा भी लगता होगा जब ये आपको कहते हैं ये मत करो, वो मत करो, इससे बात मत करो, यहाँ मत जाओ, ज़्यादा दोस्ती मत करो, ज़्यादा चैट मत करो, है ना। तो ये सब बातें जब ये आपको करते होंगे ना तो आप शायद इन्हें मना नहीं कर पाते, आप टोटली इस इंसान के कंट्रोल में चले जाते हो, वश में चले जाते हो। तो इतने पावरफुल इंसान है ये, ओके, जिन्होंने आज तक शायद जुदा होने के बाद आज तक भी आपको अपने कंट्रोल में रख रखा है, तभी तो आप इस इंसान को भुला नहीं पाते हो।
सही कहा मैंने गाइस, इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा आपके दिल को, आपके दिमाग को और आपके शरीर को अपने कंट्रोल में करके रखा है, क्योंकि इस इंसान की एनर्जी ही ऐसी है। तो अब बात करते हैं एक्शन की। तो चैरिट का एक्शन यहाँ पर हमें मिला है। दैट मीन्स ये इंसान बहुत जल्द आपकी लाइफ में वापस आएंगे। आप जो भी प्रॉब्लम है इन पांचों में से आपके पर्सन जो भी प्रॉब्लम में डील कर रहे, फंसे हुए हैं, उनसे निकल कर ये यहाँ पर एक्शन लेते हुए मुझे नजर आया है। और इसके क्वीन ऑफ कप्स के कार्ड के नीचे भी मुझे यहाँ पर सिक्स ऑफ वैंड्स की एनर्जी नजर आई थी। तो यहाँ पर इस इंसान का एक्शन यहाँ पर शादी को लेकर हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा आपके साथ मैरिज के बारे में सोच रहे हैं। अगर आप लोग ऑलरेडी मैरिड हो और आपके पर्सन कहीं और चले गए हैं तो वहाँ से आपके पास वापस मैरिड लाइफ में वापस आने के बारे में सोच रहे हैं। तो कंडीशन आपकी कैसी है उसी हिसाब से आपको रीडिंग लेना है। ओके, तो ये इंसान डेफिनेटली यहाँ पर एक्शन के मूड में है। अगर <clears throat> शादी के बारे में ये अभी नहीं सोचेंगे तो भी यहाँ पर रिलेशनशिप के बारे में तो डेफिनेटली एक्शन लेते हुए मुझे नजर आया है कमिंग फ्यूचर में पाइल नंबर वन। ओके, तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग एक्शन आया है। तो चलिए अब देखते हैं कि यूनिवर्स हमें क्या बताती है। देखिए, जो यहाँ पर रुकावट थी जिसके वजह से ये इंसान आपको अपना नहीं पा रहे हैं, उसी में यहाँ पर एक रुकावट यूनिवर्स ने भी बता दी है। ओके, यहाँ पर पॉलिटिक्स बहुत खेला गया है। जी हाँ, आपके दिल के साथ, आपके जीवन के साथ, आपकी भावनाओं के साथ, प्यार के नाम पर, प्यार के नाम पर, प्यार के नाम पर खेल बहुत खेला गया है, पॉलिटिक्स बहुत हुई है गाइस। तो यूनिवर्स ने भी यहाँ पर कह दिया कि आपको दिखाया गया था खूबसूरत चेहरा जिसके दीवाने आप बन गए और लास्ट में जो है आपको इस तरीके से धोखा दे दिया गया कि आज तक आप सदमे में हो कि मेरे साथ ये क्या हो गया, मेरे साथ इतना बड़ा धोखा कैसे हो गया, मैंने तो इस इंसान पर दिलो जान से भरोसा किया था, पर यहाँ पर पॉलिटिक्स आपके साथ खेला गया है। अब आपको ये देखना है कि आपके रिश्ते में पॉलिटिक्स किसने खेला, कि आपके पर्सन ने खेला या आपके पर्सन को किसी ने बरगला दिया, किसी ने उकसा दिया कि आपसे दूर हो जाए। तो पॉलिटिक्स यहाँ पर किसी ने कि, किसी ना किसी ने आप दोनों को जुदा करने में पॉलिटिक्स यहाँ पर खेला है। ओके, या तो आपके पर्सन ने खुद खेल दिया या फिर आपके पर्सन के आसपास के लोगों ने खेल दिया या फिर आपके ही कुछ आसपास के लोगों ने ही पॉलिटिक्स तो यहाँ पर खेला है और बहुत गंदगी मचाई है, आपके लाइफ को तहस नहस यहाँ पर करने की कोशिश की गई, गई है। तो ये एक कार्ड जो यहाँ पर नहीं निकला था, यूनिवर्स ने हमें बता दिया कि आपके साथ क्या-क्या घटनाएं हुई है, आपको दिखाया क्या गया और आपके साथ हुआ क्या। ओके, तो ये है यूनिवर्स का एक और रुकावट जो उन्होंने बता दिया है कि आपके साथ बहुत गंदी गेम यहाँ पर खेली गई है। दूसरा बात यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या यूनिवर्स बताती है कि आपको हमेशा कंपेयर किया गया दूसरे लोगों के साथ। कंपैरिजन देखिए यहाँ पर हमेशा अगर आपके पर्सन या फिर आपके पर्सन के कोई भी रिलेटिव्स या फैमिली मेम्बर्स कोई भी हो, उन्होंने क्या किया है, हमेशा आपको किसी और के साथ कंपेयर किया है कि तुमसे बेहतर कोई और हो सकता है, तुम मेरे कास्ट के नहीं हो, मेरे कास्ट का कोई और है, तुम स्टेटस में मेरे से, मेरे बराबर नहीं हो, कोई और है, है ना, या फिर कलर में, रंग रूप में तुम बेहतर नहीं हो, कोई और है। तो कंपैरिजन यानी कि आपको हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश यहाँ पर की गई है। तो ये है एक रुकावट। और आपको हमेशा डिमोटिवेट करना, आपके दिल को दुखाना, ऐसी ऐसी बातें कर कर आपके दिल को दुखाना कि आपको जो है खुद के अस्तित्व पर ही भरोसा उठ जाए। आप भी अपने आप को इस सूखे लकड़ी की तरह देखने लगो कि हाँ, मुझ में कुछ बात है ही नहीं, शायद मुझमें ही कमी होगी, मैं तो इस सूखी लकड़ी की तरह हूँ जो किसी काम की नहीं है। तो आपको इस तरीके से हमेशा किसी न किसी के साथ कंपेयर किया गया है इस रिश्ते में। तो यूनिवर्स कहती है कि ये भी एक रुकावट हो सकती है, क्योंकि आप में से कुछ लोग तो ऐसे भी हो जिन्होंने खुद थक हार कर इस रिश्ते को अलविदा कह दिया है, टाटा कह दिया है कि मुझसे अब बर्दाश्त नहीं होता, धोखा बर्दाश्त नहीं होता, डिसलॉयल्टी बर्दाश्त नहीं होती, कंपैरिजन बर्दाश्त नहीं होती, तो बेहतर है रिलेशनशिप से मूव ऑन कर जाओ, है ना। तो कंपैरिजन भी आप में से बहुत लोगों को हुआ है और ये भी एक रुकावट हो सकती है जो यूनिवर्स यहाँ पर आपको बता रही है। कंपैरिजन किसी भी चीज़ का होता है, धर्म का होता है, कास्ट का होता है, स्टेटस का होता है, फैमिली का होता है, सोसाइटी का होता है, रंग रूप को लेकर होता है, बॉडी स्ट्रक्चर को लेकर होता है। तो कंपैरिजन यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा की गई है। या तो आपके पर्सन ने आपके साथ कर दी या किसी और ने आपके और आपके पर्सन के बीच में फूट डालने के लिए, आप दोनों को जुदा करने के लिए आपके पर्सन का ब्रेन वॉश यहाँ पर कर दिया है। तो ये सब रुकावटें हैं जो आपके पर्सन को आपको अपनाने नहीं दे रही है। पर मैंने यहाँ पर कह दिया है कि दुनिया चाहे लाख बुरा क्या क्या करे, कोई भी करने की कोशिश करे ना, जितना भी बुरा करने की कोशिश करे, पर होना वही है जो किस्मत को मंजूर है। और किस्मत को क्या मंजूर है कि यहाँ पर आप दोनों को मिलना ही है। ओके, एक्शन यहाँ पर इतने बेहतरीन तरीके से आए हैं और यूनिवर्स ने भी इसमें मंजूरी दे दी है, यूनिवर्स ने भी आप दोनों को ब्लेसिंग्स दे दी है। यहाँ पर देख लीजिए, हाँ, आप हमें क्या मिला है, वी आर द वर्ल्ड का कार्ड, ब्यूटीफुल एनर्जी। ये एनर्जी दिखाती है कि यूनिवर्स कह रही है कि आप दोनों ही एक दूसरे की दुनिया हो, आप दोनों की दुनिया में कोई और तीसरा नहीं आ सकता, कोई चौथा नहीं आ सकता, कोई भी पार्टी यहाँ पर नहीं आ सकती। यहाँ पर अगर पार्टी करने का हक, सेलिब्रेट करने का हक किसी को है तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप दोनों ही एक दूसरे को दूसरे के साथ सेलिब्रेट करोगे, पार्टी करोगे, क्योंकि आप दोनों को मैंने एक ही, एक ही दुनिया का हिस्सा बनाकर भेजा है, क्योंकि आप दोनों को जिंदगी साथ बितानी है। तो ये है यूनिवर्स का मैसेज आप दोनों के लिए, that you both are the world for each other. आप दोनों ही एक दूसरे की दुनिया हो और इस दुनिया में कोई तीसरा नहीं आ सकता। समझ गए गाइस, यूनिवर्स ने यहाँ पर आपको रीजन बता दिए, ऑब्स्टेकल्स बता दिए, है ना, रुकावटें बता दी और साथ में सॉल्यूशन भी दे दिया। ठीक है, सॉल्यूशन भी दे दिया कि आप दोनों ही हो जिसे साथ जीना है, साथ मरना है। और यहाँ पर आपके पर्सन ने भी आपको बता दिया कि आप उनके दिल में हो, आप उनके धड़कन में हो, आप उनके दिमाग में हो और वो आपको कभी नहीं भूल सकते और वो जो है यहाँ पर एक्शंस लेंगे। समझ गए गाइस। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल और पॉजिटिव।
reading हुई है गाइस और यहाँ पर मैंने आपको रुकावटें बता दी। रुकावटें के साथ साथ यहाँ पर मैंने आपको वो रास्ता भी बता दिया कि अब आगे यहाँ पर क्या होने वाला है ओके तो I hope guys आपको reading समझ में आई होगी, आपको जो है universe का गाइडेंस भी यहाँ पर मिला होगा ओके तो आपको करना क्या है कि हमेशा अपने आप को किसी के साथ भी कंपेयर मत कीजिए। अगर कोई दूसरा करने की कोशिश भी करता है तो <clears throat> उससे इफेक्ट मत होइए। ओके बस एक कान से सुनिए, दूसरे कान से उड़ा दीजिए, क्योंकि आपको बहुत ही बहुत ही शानदार बनाकर भेजा गया है इस धरती पर। हम सब में कोई ना कोई क्वालिटी होती है, उस क्वालिटी को पहचानने की यहाँ पर ज़रूरत होती होगी। दुनिया को करने दीजिए कंपैरिजन, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आप जानते हो कि आप कितने खास हो और आप जिनके लिए खास हो वो आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, कि नहीं गाइज? तो इतना कहते हुए reading को अब मैं कर रही हूँ क्लोज गाइज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two yellow stone choose किया है, चलिए अब देख लेते हैं आपकी reading में क्या निकल कर आता है, क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में। जी हाँ, हमारा सवाल यही है आज का, और इसका जवाब आज हम देखने की कोशिश करते हैं। और सिर्फ रुकावटें नहीं देखेंगे कि क्या रुकावटें हैं, किस लिए वो आपको नहीं अपना रहे हैं, किस लिए वो आपकी लाइफ में वापस नहीं आ रहे हैं, है ना। ये reading मैंने ज़्यादातर उन लोगों को ध्यान में रखकर बनाई है जिन्हें एक्शन यहाँ पर नहीं मिल रहा है। ओके गाइस, तो क्योंकि एक्शन जिन्हें मिल रहा है वो तो खुश है, हंस रहे हैं, हैप्पी है, इंजॉय कर रहे हैं ना। पर जिन्हें नहीं मिल रहा, जिन्हें सिर्फ और सिर्फ रुकावटें मिल रही है, तो रुकावटें क्या है आपके रिश्ते में पहले ये देखते हैं, और उसका सॉल्यूशन क्या निकालते हैं आपके पर्सन वो भी देखते हैं। ओके, क्या सॉल्यूशन निकलेगा भी या नहीं निकलेगा, या हमेशा रुकावटें ही होने वाली है, क्या होगा उनका नेक्स्ट एक्शन इस रिश्ते को लेकर, है ना। क्या कभी वो इन हर्डल्स को पार कर पाएंगे, इन मुसीबतों से निकल पाएंगे, अपने लिए रास्ता बना पाएंगे जो आप तक पहुंचता है। तो इन्हीं सब चीज़ों को यहाँ पर हमें देखना है गाइस। ओके, चलिए गाइस, मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग। अब निकालते हैं यहाँ से कुछ कार्ड्स। पहला कार्ड आया है two of swords. Okay, oh my god, five of swords, emperor, two of pentacles, six of cups, magician, seven of pentacles, Page of pentacles, three of pentacles, page of wands. Okay, तो ये है वो तमाम कार्ड्स और बॉटम में हमें मिला है द एम्प्रेस की एनर्जी। चलिए अब यूनिवर्स की तरफ से भी कुछ कार्ड्स निकालते हैं और देखते हैं कि यूनिवर्स को क्या रुकावटें नज़र आती है आपके रिलेशनशिप में। ओके, वो क्या एडवाइस देते हैं आपके लिए, क्या मैसेजेस भेजते हैं। ओके, या ये आपके लिए और ये ज़्यादातर आपके लिए भी नहीं, आपके पर्सन के लिए ही निकालने की कोशिश करते हैं, पर म्यूचुअल एनर्जीज निकल सकती है। ओके, यूनिवर्स का क्या कहना है इस रिश्ते को लेकर, रुकावटें क्या हैं, देखते हैं। पहला जो हमारा कार्ड आया है वो आया है पोस्टपोनमेंट का, कंडीशनिंग, द मास्टर, पॉसिबिलिटीज, कूल। तो चलिए गाइज, ये कार्ड्स निकाले हैं मैंने आपके लिए और आपके पर्सन के लिए। यूनिवर्स क्या कहती है इस रिश्ते को लेकर, ओके, और आपके पर्सन के लाइफ में ये कौन सी रुकावटें हैं जिसकी वजह से वो आपको अपना नहीं पा रहे, इसे आज, आज हम देखने की कोशिश करते हैं। ओके, सो पाइल नंबर टू, देखिए यहाँ पर आपको मैं साइन और एलिमेंट बता देती हूँ। यहाँ पर लगभग सभी साइन बराबर ही आए हैं। ओके, मुझे सबसे ज़्यादा यहाँ पर पेंटाकल्स की एनर्जी नज़र आ रही है, यानी कि यहाँ पर अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। उसके बाद मुझे यहाँ पर एयर साइन नजर आई है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। आ, कुछ लोगों के लिए यहाँ पर मुझे वाटर साइन नजर आई है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि और फायर साइन भी है लियो, सैजिटेरियस, एरीज या धनु और मेष राशि। ओके, सबसे कम यहाँ पर जो है वाटर साइन की एनर्जी मुझे नजर आ रही है। तो गाइस रुकावटें क्या है, क्या रोक रहा है उन्हें आपको अपनाने में? ओके, तो यहाँ पर बहुत सी चीज़ें ऐसी निकली है जो रुकावट यहाँ पर बनी है आप दोनों के रिश्ते में। इसी वजह से ये इंसान एक्शन नहीं ले रहे, इसी वजह से ये इंसान आपको अपना नहीं पा रहे, अपना नहीं बना पा रहे, है ना। तो पहले रुकावटें देखते हैं और फिर ये देखते हैं कि ये इंसान फ्यूचर में क्या करेंगे या क्या होने वाला है आप दोनों के रिश्ते में। सबसे पहले यहाँ पर मैं अगर आपको यहाँ पर बता दूं गाइस, आपके जो भी पर्सन है ना, पहली रुकावट, नंबर वन रुकावट यहाँ पर इस इंसान का खुद का ईगो है, खुद का घमंड है। ओके, ये इंसान जो भी है, जिनसे भी आप डील कर रहे हो, ये इंसान अपने आप को इतना ज़्यादा पावरफुल समझते हैं, इतना ज़्यादा घमंड में ये इंसान है, ईगो में, गुरूर में डूबे हुए हैं, चूर है और इस इंसान को दूसरों की फीलिंग्स बिल्कुल भी समझ में नहीं आती। ठीक है, ये है पहला रुकावट कि ये जो है अपने घमंड के आगे इन्हें कुछ दिखाई नहीं देता। ओके, तो इस टाइप की एनर्जी में मुझे यहाँ पर ये इंसान नजर आ रहे हैं जो जो you know किसी से भी लड़ जाएँगे, लड़ते रहेंगे, भिड़ते रहेंगे और अपने आप को जो है ऊँचा दिखाने के लिए ये इंसान हमेशा आगे रहते हैं कि I am the best, I am perfect. तो इस टाइप का घमंड आपके पर्सन में है। I am sorry to say this guys, हो सकता है कि आपको ये बात सुनकर दर्द हो, बुरा लगे, पर ये सच्चाई है कि आप में से सभी तो नहीं, पर आप में से कुछ लोगों के पर्सन यहाँ पर घमंड में चूर है। ओके, ऐसा है जिस वजह से इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा डोमिनेट भी किया है, आपको बार-बार नीचा दिखाया है, नीचा गिराया है, है ना, और अपने आप को हमेशा राइट प्रूफ करने की कोशिश है, कोशिश की है, इल्ज़ाम जो है आपको हमेशा लगाया है और मुजरिम आपको ही ठहराया है। तो ऐसे, ऐसा एटीट्यूड इस इंसान का है। ये बात रही पहली। अब दूसरा रुकावट जिसके वजह से ये आपको अपना नहीं पा रहे हैं और वो ये है कि गाइस आपके रिश्ते में बहुत लोगों के इन्वॉल्वमेंट है, समझ रहे? एक तो ऐसे ही आपके पर्सन ईगो में है, घमंड में है। दूसरा ये लोगों की बातें जो है बहुत ज़्यादा सुन लेते हैं कि इन्हें जो है भड़काने में ना दो मिनट का वक्त भी नहीं लगेगा किसी को। ये दूसरों की बातों में आ जाते हैं और बहुत गुस्सा करने की इनकी, गुस्सा भी इनका एक नेचर में है, हैबिट है इनका कि छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा हो जाना, है ना। आप जब रिलेशनशिप में थे तो हो सकता है कि आप पर बहुत अपना गुस्सा निकालते थे होंगे, है ना। तो दूसरे लोगों का इन्वॉल्वमेंट आपके रिलेशनशिप में होना ये दूसरी वजह है जिसकी वजह से ये इंसान आपसे कटे कटे रहते हैं और आपको नहीं अपना रहे। ओके, तो ये दूसरी वजह रही। तीसरी बात यहाँ पर देखिए, हमेशा जो है you know जब किसी भी दो चीज़ को चुनने की बारी आती है तो ये, ये इंसान क्या करते हैं, अपने आंखों पे पट्टी बांध लेते हैं। देखिए <coughs> यानी कि इस, इस कार्ड के कहने का मतलब क्या है, जब आंखों, आंखों पर पट्टी बंधी होती है किसी इंसान की तो उसे कैसे पता चलेगा कि कौन सही है कौन गलत है, है ना। तो इस तरीके से ये डिसाइड करते हैं, बिना देखे, बिना समझे, बिना किसी चीज़ को you know परखे ये इंसान डिसाइड कर लेते हैं, डिसीजन ले लेते हैं। और डिसीजन लेने में जो है बिल्कुल भी अपने दिमाग का इस्तेमाल, आंखों का इस्तेमाल ये नहीं करते हैं। यानी कि दूसरे के बहकावे में बहुत ज़्यादा आते हैं ये इंसान, बहुत ज़्यादा दूसरों के दो, जो इंसान इन्हें जो रास्ता दिखाए बस उसी को ये लगता है कि वही सही है, दूसरे जो कह रहे वही सही है और जो आप कहते हो वो हमेशा गलत है। तो हमेशा देखिए आंखों पर पट्टी बांध कर ही इस इंसान ने डिसाइड किया है कोई भी बात, चाहे आपके और इनके रिलेशनशिप को लेकर हो, है ना, कभी भी सही ढंग से डिसीजन इस इंसान ने नहीं लिया है। आंखों पर पट्टी बांध कर ही इस इंसान ने आपके और इनके रिश्ते को खराब किया है। ये मुझे तीसरा वजह नजर आ रहा है।
कुछ लोगों के लिए यहाँ पर ये नज़र आया है गाइस कि ये इंसान हमेशा बैलेंसिंग करना इनकी एक आदत है, है ना, बैलेंस करना, किसी और के साथ आपको कंपेयर करना है ना, कंपैरिजन करना, बैलेंस करने की कोशिश करना, है ना। तो ये एक बहुत मेजर यहाँ पर रीज़न मुझे नज़र आ रहा है, एक रुकावट नज़र आ रही है, जिसके यानी कि यही है बात कि वो ऑप्शंस की तरह आपको देखते हैं और चूज़ नहीं कर पाते कि किस कौन मेरे लिए बेहतर है। तो क्या करते हैं, आंखों पर पट्टी बांध लेते हैं और जो इन्हें रास्ता दिखाता है उसी रास्ते पर चल ली जाते हैं, चाहे वो रास्ता इनके लिए सही हो या गलत हो, चाहे इससे आप आपके ऊपर क्या बीतती है या नहीं बीतती है, ये इंसान फिर आंखों पर पट्टी बांधने के बाद कुछ नहीं देखते। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे रीजंस, रुकावट मुझे नजर आई है गाइस, जो बहुत ही यू नो बहुत ही दर्दनाक है आपके इस रिश्ते के लिए, जिसकी वजह से आज आपका रिश्ता जो जिस कंडीशन पर पहुंच गया है ना, जिस कगार पर खड़ा है, यहाँ पर इस इंसान की बहुत ज़्यादा गलतियां मुझे नज़र आ रही है। समझ गए? देखिए ये ये तो बहुत सारे रीज़नों में से कुछ रीजंस मैंने आपको बताए। यहाँ पर थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस भी निकली है थ्री ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड से कि यहाँ पर अगर रुकावट कोई है तो हो सकता है कि थर्ड पार्टी भी आपके रिलेशनशिप में है, आपके पर्सन के रिलेशनशिप में है, जिन्होंने आप दोनों को यहाँ पर अलग किया है। ओके, तो कुछ लोगों के लिए ये एक रुकावट हो सकती है कि थर्ड पार्टी की वजह से, फैमिली की वजह से, किसी और इंसान की वजह से आपको ये इंसान चूज़ नहीं कर पाए, बैलेंसिंग करते रह गए। ओके, बैलेंसिंग करते, कुछ तो बैलेंस कर ही रहे हैं, यू नो, आपको भी रखना चाहते हैं, उसे भी रखना चाहते हैं, है ना। और कुछ क्या करते हैं, इन आउट करते रहते हैं, आते जाते रहते हैं, और कुछ क्या करते हैं, बिल्कुल आपको छोड़कर किसी और ऑप्शन को चूज़ कर लेते हैं, है ना। तो आपके सबकी प्रॉब्लम्स डिफरेंट है, आपको कौन सी मैच होती है वो आपको देखनी है। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारे आपको रीजंस बताए हैं। अब कुछ लोगों के लिए यहाँ पर यह है कि आपके पर्सन बहुत ही ढीठ है, अड़ियल है, यू नो, इस इंसान की फीलिंग्स अगर आपको पता चल जाए ना तो आप जाकर मंदिर में सौ रुपये का लड्डू चढ़ा कर आ जाओ। यानी कि बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग्स को हाइड एंड सीक, हाइड करते हैं, छुपाते हैं, बताते नहीं है, टस से मस नहीं होते हैं, आप रोते बिलखते रह जाओगे, है ना, इस इंसान के दिल की बात जानने के लिए। पर ये इंसान बिल्कुल भी अपनी फीलिंग्स आपको जाहिर करते ही नहीं कि ये आपको प्यार करते भी है या नहीं करते हैं। आपको बिल्कुल कंफ्यूजन में इन्होंने रख रखा है ताकि यू नो आप ना ही मूव ऑन हो पाओ, ना आप यू नो इस रिश्ते में रह पाओ। तो आपको बिल्कुल मझधार में लाकर इस इंसान ने छोड़ दिया है because of his his और हर this habit, you know, छुपाने की बातें, बातें छुपाने की आदत, है ना। ऐसे कुछ लोगों की रुकावटें ये हो सकती है कि फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं करना और आपको कंफ्यूजन में यहाँ पर रखना। आप सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ गाइस कि ये आपको अगर नहीं अपना रहे हैं तो यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए ब्लैक मैजिक भी नज़र आया है, ठीक है।
ब्लैक मैजिक यहाँ पर नजर आया है कि आपके पर्सन को यहाँ पर you know आपको और इन्हें अलग करने के लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ खुराफाती चीज़ें हुई है। यानी कि द मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर दिखाता है कि कुछ ऐसी चीज़ें की गई है जिससे आपके पर्सन टोटली आपके दिल से निकल गए, डाइवर्ट हो गए, है ना, और इन्होंने क्या किया, आपसे दूरी बनानी शुरू कर दी है। ओके, तो मैं ब्लैक मैजिक को प्रमोट नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे लगता है, मेरी पर्सनल फीलिंग्स ये है कि ब्लैक मैजिक लव के सामने, सच्चे प्यार के सामने ब्लैक मैजिक जैसी चीज़ें ज़्यादा दिन नहीं टिकती। कुछ दिनों का असर होता है और जब ये नॉर्मल होते हैं तो फिर अपने लाइफ में वापस ये आ जाते हैं। ओके, तो ब्लैक मैजिक का भी यहाँ पर आप दोनों को अलग करने के लिए यहाँ पर सहारा लिया गया है और ये एक वजह हो सकती है कि ये आपको अपना नहीं पा रहे और आपसे दूर दूर भागते ही चले जा रहे हैं। और एक रीज़न मुझे यहाँ पर नजर आया है कि आप में से कुछ लोगों के पर्सन बहुत ही यंग है, यंग एनर्जी में है, इन्हें जो है जो चीज़ें बताई जाती है वो उसी पर यकीन करते हैं, खुद का दिमाग नहीं चलाते हैं और you know बेवकूफ़ियाँ बहुत ज़्यादा करते हैं, रिश्ते में मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा क्रिएट करते हैं। तो ऐसी एनर्जीज भी मुझे कुछ लोगों के लिए नज़र आई है। और जब कोई इंसान बचकानी हरकतें, बचपना करता है तो होता यही है कि रिश्ता ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाता, क्योंकि एक पार्टनर समझदार है और दूसरा पार्टनर बिल्कुल भी केयरलेस करता रहे हर वक्त, तो रिश्ता एक ना एक दिन ख़त्म हो ही जाता है। तो ये तो रही तमाम बातें रुकावटें की जिसकी वजह से you know आपके पर्सन आपको अपना नहीं पा रहे। अब आपको देखना यहाँ यहाँ ये है कि आपके रिश्ते में कौन सी रुकावट थी। ओके, मैंने आपको बहुत सारी बातें यहाँ पर बताई है। अब बात करते हैं कि आने वाले वक्त में या फिर अभी प्रेजेंट सिचुएशन में इस इंसान की एनर्जी क्या है। देखिए गाइस, भले ही कुछ भी हो सिचुएशन, बॉटम में आप ही हो। दे, देख लीजिए, एम्प्रेस की एनर्जी आपकी एनर्जी है। वाओ, इसके नीचे भी मुझे सिक्स ऑफ सोर्ड्स निकल चुका है। तो देखिए, आप इस इंसान के जहन में हो, इस इंसान ने आपको अभी तक भुलाया नहीं है। ओके, भले ही आपके साथ मिसबिहेव किया हो, भले ही आपके साथ मिसट्रीट किया हो, है ना, आपको हमेशा ऑप्शंस की तरह देखा हो, आपके साथ लड़ाई झगड़े किए हो, कुछ के साथ तो यहाँ पर डिवोर्स भी हुआ है। ओके, कुछ भी किया है, पर आप इनके दिमाग में हो, दिल में हो, आप एक रानी की तरह हो, एक राजा की तरह अभी भी रूल करते हो इस इंसान के लाइफ में। तो बॉटम में इस इंसान का, इस एनर्जी का आने का मतलब ही है that this relationship is not over. ये रिलेशनशिप अभी अभी ख़त्म नहीं है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्तों। मैं कहती हूँ ना, तो पिक्चर अभी बाकी है, डेफिनेटली बाकी है। तो आप हो, इनके जहन में हो, दिल में हो, दिमाग में हो, धड़कन में हो, आप ही आप राज कर रहे हो, चाहे यहाँ पर कुछ भी कंडीशन क्यों नहीं चल रहा हो। दूसरा मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि बहुत ही बहुत ही खूबसूरत चीज़ आपके लाइफ में होने वाला है, एक जादू होने वाला है, मैजिक होने वाला है।
You know इन तमाम प्रॉब्लम से निकल कर आपके पर्सन फिर से आपके लाइफ में कोई चमत्कार करने वाले हैं। क्योंकि आप अगर मैजिशियन के कार्ड को देखो ना गाइस, तो इस इंसान के पास सभी पावर है। देख लीजिए, पेंटिकल्स है, कप्स है, सोर्ड्स है, वैंड्स है, यानी कि सभी पावर को रूल करता है मैजिशियन का कार्ड। यानी कि ये इंसान बहुत ही पावर में आने वाले हैं और एक ऐसा चमत्कार आप दोनों के रिश्ते में होने वाला है जिसकी शायद आपने कभी उम्मीद भी नहीं थी की थी, कल्पना भी नहीं की थी। तो यहाँ पर मैजिक होता हुआ मुझे नजर आया है और ये क्या मैजिक होगा यहाँ पर खुलकर निकलकर नहीं आया है कि ये एक्शन लेंगे या क्या लेंगे, पर जो भी होगा बहुत ही कुछ बड़ा होगा और पावरफुल पावरफुल पोजीशन में यहाँ पर आपके पर्सन है और कुछ ना कुछ यहाँ पर बेहतरीन होने वाला है, जिसके वजह से जो भी रुकावटें यहाँ पर नजर आई है वो जो है पल भर में गायब हो जाएगी हो जाएगी और आप दोनों फिर से एक साथ होगे। इस टाइप का मैजिक यहाँ पर होने वाला है। ओके, देखिए रिश्ते में ग्रोथ का कार्ड आया है कि ग्रोथ जो रुक गई है ये ग्रोथ अब फिर से शुरू होना स्टार्ट हो रहा है। ये पर्सन आपके जो भी पर्सन है यहाँ पर, ये जो है इस रिश्ते को फिर से फिर से रीग्रो करेंगे, फिर से नई शुरुआत करेंगे, फिर से इसमें you know her effort लगाएंगे और तब ये इनका जो है ये इंतजार खत्म होगा जब ये आपके पास वापस आएंगे। तो यहाँ पर मैजिक होने वाला है आप में से बहुत लोगों के पास। और इसके नीचे भी मुझे सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी नजर आई है। तो यहाँ पर ये नजर आ रहा है गाइस कि आप में से बहुत लोगों के पर्सन जो चले गए थे अब वो पर्सन जो है ट्रैवल करके वापस आ रहे हैं आपकी लाइफ में। ट्रैवलिंग का कार्ड होता है ये, ओके, कि मुसीबतें वेव से निकलकर, you know लहरों से निकल कर ये इंसान जो है फिर से अब शांत नदी पर वापस आ रहे हैं, बहते हुए आपके पास ही वापस आ रहे हैं, यानी कि ट्रैवल करके यहाँ पर आ रहे हैं। तो इस कार्ड से मुझे एक चीज़ और नजर आई है कि आप दोनों का कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी यहाँ पर है। ओके, तो अब जो है universe की तरफ से जो मैसेजेस हमें मिले हैं इनका अर्थ क्या होता है, यहाँ पर क्या सजेशंस आपको देती है universe. ओके, आपको यहाँ पर जरा ध्यान से सुनना है। <clears throat> देखिए एक रुकावट यहाँ पर जो है वो एक नहीं दो तीन रुकावटें universe ने भी यहाँ पर आपको बताई है कि और क्या इसमें जो है एड्स पॉइंट पॉइंट्स जो है ऐड करने हैं। ओके, पॉइंट्स ऐड होते जाएंगे यहाँ पर। देखिए कंडीशनिंग का सबसे पहला कार्ड यहाँ पर आया है जो एक रुकावट और हो सकती है जिसके वजह से आपके पर्सन आपको अपना नहीं पा रहे हैं या या फिर आप उन्हें अपना नहीं पा रहे। कंडीशनिंग का मतलब यही होता है कि देखिए आपको हमेशा यहाँ पर आप देख सकते हैं एक शेर है और बहुत सारे भेड़ है। मैंने शायद पिछले reading में भी किसी reading में इस कार्ड का अर्थ आपको बताया था, फिर से बता देती हूँ। <coughs> गाइज आपके आसपास के लोग जो भी है, चाहे फैमिली के या फिर आपके फ्रेंड सर्कल हो गए, आपके रिलेटिव्स हो गए, सोसाइटी हो गए, यानी कि जो भी इंसान आप के आसपास रहता है ना, वो हमेशा यहाँ पर उनकी चाल क्या होती है आपको यहाँ पर ये दिखाने की कि आप जो है कभी एक शेर नहीं बन सकते। आपको हमेशा भेड़ की तरह वो दिखाने की कोशिश कर, करते हैं कि तुम में कुछ बात नहीं है।
तुम कुछ नहीं हो, तुम किसी लायक नहीं हो। और जब आपको ये कहते हैं, है ना, तो आपको भी अपने आप पर डाउट होने लगता है। तो यहाँ पर ज़रूरत ये है कि पानी में अपने चेहरे को देखिए, है ना, पानी में अपने चेहरे को देखिए कि आप एक शेर हो, आप भेड़ नहीं हो। पर लोग, दुनिया आपको भेड़ बनाने की कोशिश करती है, ऐसा दिखाती है कि आप में कुछ है ही नहीं, और आप भी जो है दूसरे लोगों की बातें सुनने लगते हो। तो यहाँ पर जो है ये मैसेज आया है कि खुद को पहचानने की ज़रूरत है और ये एक रुकावट है। तो यहाँ पर क्या हुआ है कि आपके पर्सन के माइंड में, मैंने कहा ना कि बहुत सारे लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं you know आपके पर्सन के चेहरे के सामने आपको भी ये एक भेड़ की तरह दिखा दिया गया है, है ना। ये एक रुकावट है कि आप किसी लायक नहीं हो, आप ठीक नहीं हो, आप इनके लिए परफेक्ट नहीं हो, है ना। तो ऐसे ऐसी बातें करके you know इस इंसान का माइंड यहाँ पर वॉश कर दिया गया है। तो यहाँ पर ये यूनिवर्स कह रही है कि खुद को पहचानने की ज़रूरत है। ये मैसेज आप दोनों के लिए है गाइज, आपके लिए भी, आपके पर्सन के लिए भी। आप तो ये रीडिंग देखकर समझ जाओगे, पर आपके पर्सन ये नहीं समझ पाते कि आसपास के लोग जो सफ़ेद चादर ओढ़े बहुत खूबसूरत दिखने की कोशिश करते हैं, वो वाकई में राक्षस है, डेविल है, मुखौटा ओढ़े हुए, जो हमेशा you know इंसान को इंसान को गलत गलत बातें, गलत गाइड करती रहती है। और आपके पर्सन भी यहाँ कहीं ना कहीं इन बातों का शिकार होते हुए मुझे नजर आए हैं। और आपको भी इस बात को ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप जो है एक शेर का दिल रखते हो, एक शेर का जिगर रखते हो, पर दुनिया आपको भेड़ बनाने की कोशिश करती है। तो आईने पर खुद को देखो, अपने आप को एक बार पहचानो कि आप क्या हो, आप क्या हिम्मत रखते हो। ओके, तो यहाँ पर एक ये बात आई थी, पोस्टपोनमेंट का कार्ड आया है। तो यहाँ पर एक रुकावट आपके पर्सन के लिए यूनिवर्स ने दिखाई है कि ये बहुत ज़्यादा चीज़ों को पोस्टपोन करते रहे, रहते होंगे। जब रिलेशनशिप में थे कि आज नहीं कल, ओके, रिश्ते को आगे बढ़ाने की अगर बात आती है तो हमेशा कल का सहारा लिया जाता है कि आज नहीं हो सकता, हम कल बात कर लेंगे, कल हो ही जाएगा, तुम चिंता मत करो, है ना। तो हर चीज़ को पोस्टपोन करने की जो आदत है यहाँ पर, ये भी एक रुकावट है। ये देरी बहुत बहुत देरी हो गई, ओके, आजकल आजकल और चिड़िया चुग गई खेत, ओके। इस वजह से भी you know यहाँ पर बहुत देरी हुई है इस रिश्ते को अपनाने में, रुकावट ये भी एक है, ये एक लेजी एनर्जी है, एक बहुत ही आलस भरा एनर्जी है जिसे बदलने की ज़रूरत है। ओके, अब यहाँ पर देखिए द मास्टर, द मास्टर का कार्ड यहाँ पर एक सीख देता है आप सभी को, ओके, कि आप जो है एक मास्टर, एक गुरु बनने के क्षमता आप में है, है ना। लेकिन आप जो है हमेशा अपने आप को भेड़ समझते हो, है ना, कि मुझ में कुछ खूबी नहीं है, मुझ में कोई क्वालिटी नहीं है, तभी तो सब मुझे धोखा देते हैं, इसीलिए मुझे दर्द मिलता है कि शायद मुझ में ही कुछ खराबी होगी। आप में से बहुत लोगों का ऐसा कमेंट आता है कि शायद मैं ही उस काबिल नहीं, इसी वजह से मुझे दर्द मिलता है। पर ये बकवास है, ये बकवास है, क्योंकि आप अपने आप को, मैं कहती हूँ ना कि लोग आपको भेड़ बनाते हैं, आप भेड़ ही बनकर रहते हो, खुद को कभी शेर बनाकर देखो तो शेर पर सवा शेर हमेशा भारी पड़ता है। तो आप भी एक मास्टर हो, आप में भी वो क्वालिटीज़ है और आप जो है अपने आप को पहचानो। यहाँ पर यूनिवर्स आपको मैसेज दे रही है और इस रीडिंग की ओवरऑल एनर्जी यहाँ पर यही है कि आपके रिश्ते में पॉसिबिलिटीज़ अभी भी बाकी है, उम्मीद नहीं छोड़ना है, उम्मीदें अभी भी है। ओके, जितना भी यहाँ पर जो भी चक्कर चल रहा है, है ना, तो ये सब चक्कर से जो है आपके पर्सन निकल कर आ जाएंगे। आप दोनों के रिश्ते में यहाँ पर उम्मीद की किरण अभी भी मौजूद है और आपको होप नहीं छोड़ना है, भरोसा नहीं छोड़ना है। तो उम्मीद बनाकर रखो, क्योंकि उम्मीद पर ही दुनिया कायम है, है कि नहीं गाइस? उम्मीद ही अगर आप छोड़ दोगे तो फिर उस इंसान का क्या भला हो सकता है जिसे खुद पर भरोसा नहीं, जिसे अपने प्यार पर भरोसा नहीं, जिसे इंसानियत पर भरोसा नहीं, जिसे खुदा पर भरोसा नहीं। तो उम्मीद रखना नहीं छोड़ना है। एक दिन बहुत ऐसा आएगा जब you know आपको भी तमाम खुशियाँ मिल जाएगी। ओके, तो यहाँ पर ये एक फ्यूचर के लिए कार्ड था, फ्यूचर के लिए मैसेज था कि इस रिश्ते में अभी भी बहुत सी चीज़ें बाकी है, जान बाकी है अभी भी। ओके, अभी भी यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर यही थी गाइस। तो आई होप आपको रुकावटें पता चल गई होगी कि क्या रुकावटें हैं जिसके वजह से you know आपके पर्सन आपको अपना नहीं पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर आपको बताती हूँ कि पर्सन डेफिनेटली कोई ना कोई बड़ा चमत्कार करके आपके रिलेशनशिप में वापस यहाँ पर आते हुए मुझे नजर आए हैं। और जो जितना भी यहाँ पर ब्लैक मैजिक, काला जादू जैसी घिनौनी हरकतें की गई है, ये सब जो है यहाँ पर हट जाएगा। ओके, हट जाएगा, क्योंकि एक चमत्कार होगा और इम्पॉसिबल चीज़ जिस पर आपने उम्मीद छोड़ दी थी वो भी यहाँ पर पॉसिबल होगा, होगा क्योंकि यहाँ पर हमें मिला है मेजर अरकाना से मैजिशियन और यूनिवर्स से हमें मिला है उम्मीद। समझ गए कि उम्मीद नहीं छोड़नी है, उम्मीद अभी बाकी है, समझ गए। तो पाइल नंबर टू यही थी आपकी बहुत ही ब्यूटीफुल रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई है, और पसंद आई है तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना। अपने आप को बिल्कुल डिमोटिवेट मत करना। दुनिया चाहे कुछ भी कहे, खुद को एक शेर की तरह हमेशा प्रस्तुत करना है। एक, एक जिगरा, बहुत बढ़िया बड़ा जिगर लेकर आपको रहना है, चाहे दिल में दर्द कितना भी हो। ओके, तो इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।